जय हिंद दोस्तों, आज की क्लास प्रारंभ उससे पहले आपको बता दें कि आपने Unacademy app तो डाउनलोड कर ही लिया होगा, ना किया हो तो कर लें। और उसमें जाकर के आपको Free Plan Unacademy के माध्यम से मिल रहा है, जिसमें आपको M P P S C select करके SUMITJAIN रेफरल कोड डालना है और आप फ्री में लाभ ले सकते हैं। आपको बता दें कि Free Plan के अंतर्गत आपको 500 प्लस लाइव क्लासें मिलेंगी, जिसमें आप अपने के, के डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। टॉप 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर आपको इसमें अध्ययन कराएंगे। साथ ही साथ डेली और वीकली Free Mock Tests होते हैं, जिसमें आप अपना एनालिसिस कर सकते हैं। M P P S C, MP police, MP constable, MP SI, jail प्रहरी आदि जितने भी एग्जाम एमपी के आप उनकी तैयारी आपको फ्री कराई जाएगी। फ्री में लाइव क्विज भी है, जिसमें बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन है, उसके माध्यम से भी आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। टी ट्वेंटी सीरीज डेली सोमवार से लेकर के शनिवार तक रात को आठ बजे होती है। बीस मिनट में बीस प्रश्नों के उत्तर आपको देते हैं। तो इस प्रकार से बेनिफिट्स हैं आपको Free Plan के। एमपी के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे। आप साथ ही साथ डेली लाइव क्लास आप इसमें पढ़ सकते हैं। इस, इसके अंतर्गत आपको बता दें कि फ्री क्लास में आप M P P S C, MP police, MP SI आदि जो भी आपके एमपी के एग्जाम हो रहे हैं उन सब की तैयारी कराई जाएगी। चलिए अब क्लास शुरू करते हैं। जय हिंद दोस्तों, व्याकरण के निरंतर हम प्रश्नों पर चर्चा कर रहे हैं, जिसमें कि आपको व्याकरण के अंतर्गत प्रश्न रहते हैं संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम, पर्यायवाची, वाक्य, आपके काव्य शास्त्र से संबंधित रस, छंद, अलंकार, इससे संबंधित प्रश्नों पर हम बहुत सारे वीडियो लेकर के आ गए हैं और आगे भी लेकर के आते रहेंगे। इसलिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों शुरुआत करते हैं, कमेंट में आप उत्तर बताते जाइएगा। हमारे बताने से पहले देखते हैं कितने मित्र सही उत्तर देते हैं। देखिए, शीत का विलोम होगा, जल्दी से बता दीजिए भाई, शीत का विलोम क्या होगा? शीत मतलब होता है ठंडा, तो शीत का विलोम जल्दी से कमेंट में हमारे बताने से पहले आपको बतलाना है। देखते हैं कितने मित्र सही उत्तर देते हैं। तो शीत का विलोम हो जाएगा उष्ण, ठीक है, डी उत्तर इसका ठीक हो जाएगा। अगला है मीन का पर्यायवाची शब्द है। मीन का पर्यायवाची शब्द बताएं साहब कमेंट में क्या होगा उत्तर। कितने दोस्तों को पता है मीन का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो सिखी, सापक और विभावरी नहीं, मत्स्य, ठीक है, मत्स्य मतलब मीन, मछली, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा, मछली बोलते हैं। और दोस्तों आपने अभी पूरे वीडियो यदि क्रम से हिंदी व्याकरण के देखने हो या संस्कृत इत्यादि के, तो आप यूट्यूब पर टॉप फिफ्टी स्टडी यूट्यूब चैनल को जा कर के देख सकते हैं, पूरे वीडियो आपको वहां पर क्रम से मिल जाएंगे। कार्य के आरंभ से ही विघ्न पड़ना, कार्य में आरंभ से ही विघ्न पड़ना किस मुहावरे का अर्थ है? जल्दी से बता दीजिए क्या हो जाएगा।
सिर मारना नहीं होगा, सिर पर सहरा बांधे होना नहीं होगा। हाँ, ये तीसरे नंबर पे दिया है सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना, कि जैसे ही सिर मुड़ाया मतलब गंजे हुए ऊपर से ओले और गिर गए, तो इसका क्या हो जाएगी, कार्य के आरंभ किया और विघ्न पड़ना शुरू हो गए। ठीक है, आगे सूर्योदय में कौन सी संधि है? तो देखो सूर्योदय में संधि पी पहचानना है तो आप यदि विच्छेद कर लेंगे तो आसानी होगी। तो इसका विच्छेद हो जाएगा सूर्य प्लस उदय। यदि विच्छेद आता है तो आपको क्या लगाना है, सूर्य प्लस उदय। ठीक है, अब इसमें देखें प्लस के इस तरफ आ है या में और प्लस के इस तरफ ऊ है, तो आ और ऊ मिलकर के क्या हो गया, ओ हो गया। ठीक है, ठीक है, आ के बाद ऊ आ जाए तो ऊ को ओ हो जाता है। किस संधि में, गुण स्वर संधि में, तो एक गुण स्वर संधि हो गई। और मैंने ट्रिक भी बताई थी कि ऊपर एक मात्रा हो, भाई ओ की मात्रा हो या ए की मात्रा हो, गुण संधि, तो यहाँ ओ की मात्रा है। ठीक है, तो ऐसे ट्रिकी वीडियो भी हम आप तक लेकर के आते ही हैं। तो सूर्योदय में कौन सी संधि हो जाएगी, गुण संधि। चलिए मित्रों बता दीजिए जल्दी से कमेंट में, मिलाप शब्द में कौन सा प्रत्यय है। उपसर्ग प्रत्यय से दो प्रश्न आते हैं दोस्तों, तो मिलाप शब्द में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा। प्रत्यय शब्द के पहले लगते हैं या बाद में, पहले तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए, तो बाद में लगते हैं। ठीक है, तो अब बाद में लगते हैं तो एक मिल शब्द हो गया प्लस आप से मिलकर के क्या बन गया, मिलाप। तो आप क्या हो गया इसमें, प्रत्यय हो गया। क्या हो गया, आप प्रत्यय। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तत्सम तद्भव के अंतर्गत आपको बताना है कि कौन सा तत्सम नहीं है। शोक, पृथ्वी, चंद या परख। देखते हैं कौन देता है सही उत्तर। तो शोक तो भाई तत्सम है, पृथ्वी भी तत्सम है, चंद्र भी तत्सम है, हाँ परख नहीं है, परख तत्सम नहीं है। परख क्या है, तद्भव शब्द है। बाकी शोक, पृथ्वी और चंद्र ये सब क्या है, तत्सम शब्द हैं। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है। अशुद्ध वाक्य की आपको पहचान करनी है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है। तो देखें <clears throat> पहले दिया है मैं आज मैं यहीं रहूँगा, आज मैं यहीं रहूँगा, पहले नंबर पे ही दिया है। ठीक है, तो पहले नंबर का ये जो वाक्य बाकी देख लें, फिर इसको थोड़ा ही गड़बड़ लग रहा है, बाकी देख लेते हैं। सज्जन लोग भला ही सोचते हैं, ये तो सही है। क्या तुम कॉलेज जाते हो, सही है। अभी तक पत्र नहीं मिला, सही है, यही गड़बड़ है। तो इसका उत्तर ये हो जाएगा आज मैं यही रहूँगा, मैं आज यही रहूँगा, ऐसा होता है। मैं पहले करता आएगा, आज मैं यही रहूँगा, ये कौन सा वाक्य हो गया, इसलिए यहाँ पर ये गड़बड़ हो गया। ठीक है, आगे देखें, वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किस अलंकार में होती है? ये कई बार पूछा गया प्रश्न है, आपको भी पता है कि जहाँ एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है उसे कहते हैं कौन सा अलंकार, अनुप्रास अलंकार। ठीक है, आपने पढ़ा भी होगा वो <clears throat> इसके कई उदाहरण आपने पढ़े होंगे। चंचल किरणों वाला, चंद्रमा की चंचल किरणों वाला उदाहरण, तो ऐसे कई हैं। निम्नलिखित पंक्तियों में प्रयुक्त रस के लिए सही विकल्प चुनिए। रस पहचानना है, ठीक है। देखो रस पहचानने का सबसे अच्छा तरीका उसको पढ़ने की पहले देखो कि यहाँ पढ़ पढ़ना कैसे है, तो आगे रस दिख जाएगा। हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी। ठीक है, क्या कह रहे हैं? हे खग हे मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी, तुम्हें देख करके सीता मृग नयन, सीता के भी नयन कैसे थे? मृग के समान उसके नयन थे। तो अब यहाँ पर एक प्रकार से क्या वियोग की बात आ रही है, ठीक है, लेकिन कैसा श्रृंगार झलक रहा है, नयन नयन की बात हो रही है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? वियोग श्रृंगार रस हो जाएगा। पहचानना पड़ेगा आपको, अर्थ लगाना भी आना चाहिए शब्दों का, और साथ में एक दो बार पढ़ें तो अभ्यास से आ जाएंगे। जो हमारे अभ्यास प्रश्न आते हैं इनको आप निरंतर देखते रहें, इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कैसे हमें पहचानना है। ठीक है, आगे निम्नलिखित में से कौन सा तत्पुरुष समास है? तत्पुरुष समास आपको बतलाना है। तो तत्पुरुष समास की परिभाषा पहले बता दें कि उत्तर पद प्रधान जहां पर होता है वो कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। ठीक है, जहां पर उत्तर पद प्रधान होता है वो तत्पुरुष समास कहलाता है। आजन्म मतलब जन्म पर्यंत, आ तो इसमें लगा है भाई, ये तो अव्ययी भाव समास हो जाएगा। आशातीत, आशा से अतीत, उसको क्या बोलते हैं? आशातीत। शीतोष्ण, शीत और उष्ण, इसमें द्वंद्व समास हो जाएगा। अष्टाध्यायी, आठ अध्यायों का समूह समाहार, तो इसमें द्विगु समास हो जाएगा। तो आशा से अतीत, आशातीत, इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा तत्पुरुष समास। बाकी आजन्म में अव्ययी भाव है, शीतोष्ण में शीतोष्ण द्विगु समास है, अष्टा सॉरी द्वंद्व समास है, शीतोष्ण में सॉरी क्षमा चाहूंगा द्वंद्व समास है क्योंकि दो बीचों में द्वंद्व हो रहा है। वो अष्टाध्यायी में द्विगु है, संख्यावाची द्विगु, जिसका पूर्व पद संख्यावाची होता है वहां पर द्विगु समास होता है। इस प्रकार से लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है। ये शुद्ध शब्द का कई बार मैंने देखा कि पूछा जाता है और लोग गलती करके आ जाते हैं। शुद्ध शब्द आपको बताना है तो आपको बता दें कि अनाधिकार लिखा है, नहीं अनधिकार होता है। अहिल्या लिखा, अहिल्याबाई, अंतर्धान, ये गलत लिखा है, अंतर्धान होता है, उपर्युक्त सही है, ठीक है, उपर्युक्त। आगे, अक्षी का तद्भव होगा। अक्षी का तद्भव जल्दी से कमेंट में बता दें, अक्षी का तद्भव क्या हो जाएगा? तो आपको बता दें दोस्तों कि अक्षी मतलब होता है आँख, ठीक है, अक्षी मतलब आँख होता है, तो अक्षी का तद्भव क्या हो गया? आँख हो गया एक प्रकार से।
आगे दोस्तों लाइक जरूर कर दें एक बार वीडियो को, प्रश्न पसंद आ रहे हो जिससे आगे भी ऐसे वीडियो आपके लिए लेके आएँ। जहाँ लोगों का मिलन हो, खाली स्थान एक शब्द के क्रम में सही विकल्प चुनिए। जहाँ लोगों का मिलन होता है उसको क्या कहते हैं साहब बता दीजिए। तो लोगों का मिलन जहाँ पे हो, मिलन मतलब सम्मेलन, ठीक है। सम्मेलन में क्या करते हैं लोग आपस में मिलते हैं, कई परिचय सम्मेलन होते शादी विवाह में, तो ये मिलन है एक प्रकार से, तो क्या हो जाएगा सम्मेलन। आगे, जायसी द्वारा रचित पद्मावत निम्न में से क्या है? पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी, जायसी का पूरा नाम था, ठीक है। अब पद्मावत इनमें से क्या है, जो ऑप्शन दिए हैं उनमें से क्या है? तो वक्रोक्ति, अन्योक्ति, रूपक प्रकाश या समासो। अब आपको बता दें जायसी द्वारा लिखित पद्मावत एक समासोक्ति है। आगे देखें, उर्वशी किसकी रचना है? कई बार पूछी गई, मैंने देखा जहाँ हिंदी पूछी जाती है वहाँ उर्वशी रचना पूछी जाती है। तो जल्दी से कमेंट कर दें दोस्तों, कितने लोगों को पता है कि उर्वशी किसकी रचना है? तो आपको बता दें कि उर्वशी जो रचना है वह है रामधारी सिंह दिनकर जी की। दिनकर इनका उपनाम है, रामधारी सिंह दिनकर जी की उर्वशी क्या है, रचना है। तो ऐसे क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन इसी प्रकार के आप देखना क्वेश्चन आपके पेपरों में आएंगे। तो दोस्तों आप जुड़े रहें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को जाकर के सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे सारे वीडियो आप तक पहुंचते रहें। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, आप पेपर में परीक्षाएं पास होकर के सफलता प्राप्त करें। जय हिंद। दोस्तों एक और महत्वपूर्ण बात बता दें कि Unacademy ऐप में MPPSC के लिए फ्री टेस्ट सीरीज चालू हो गई है, जिसमें से आपको 20 मिनट में 20 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। डेली ये आपका एनालिसिस होगा और इसमें टी ट्वेंटी सीरीज में वीकली फ्री लाइव फुल आपको मॉक टेस्ट यहाँ पर दिया जाएगा। MPPSC Prelims, jail Prahari, MP police constable, sub inspector सभी पेपर की आपको एनालिसिस टॉप एजुकेटर के माध्यम से कराया जाए। आपको यदि जुड़ना चाहते हो, आप पढ़ना चाहते हो तो डाउनलोड करें Unacademy app प्ले स्टोर से और फिर वहाँ पर MPPSC आप सेलेक्ट करेंगे। MPPSC select करने के बाद आप जैसे ही SUMITJAIN रेफरल कोड डालेंगे तो आपके लिए Free Plan चालू हो जाएगा। तो आप इसको याद रखें और अच्छे से तैयारी करके आप लाभ ले सकते हैं। तो फ्री यदि आपको पढ़ना है तो रेफरल कोड डालना है SUMITJAIN और Free Plan आपका शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लाभ ले सकते हैं। जय हिंद।